सो हे वोट्स अब गाइस कैसा आप सबी लोग सो आज किस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं MIUI 14 और Android 13 के अपटेट के बारे में और बहुत सारे डिवाइस के लिए इस वीक के अंदर अपटेट आना वो रिलीज के गए हैं और कल के दिनी तीन ऐसे डिवाइजे शाओम के जिनके अंदर MIUI 14 और Android 13 का अपटेट आ चुका है तो कौन-कौन से डिवाइस के लिए इस वीक के अंदर अपटेट आना वो रिलीज के गए हैं और आने वाले वीक के अंदर आपको कौन-कौन से डिवाइस के अंदर अपटेट मिलेंगे इसके बारे में हम लोग डिटे आपके डिवाइस के लिए वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएगी तो इस बात पर आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है अब भी हम लोग सबसे बात करते हैं कौन-कौन से इस डिवाइस है जिनके लिए अपटेट आना वो रिलीज किया गया है तो यह देख आप लोग मारा टेलीगराम चैनल है यहां पर आपको जो न्यूज है ना वो पहले ही देखने को मिल जाती है तो आप लोग देख पारे होंगे MIUI 14 का MIUI 14.0.1.0 का जो अपटेट आना वो रिलीज किया गया है और यह जो अपटेट है वो रिलीज किया गया है शाओमी 11i हाइपर चार्ज डिवाइस के लिए और इसी का एक और मान सकते हो डिवाइस है वो है शाओमी 11i तो दोनों ही डिवाइस के लिए जो अपटेट आना वो रिलीज किया गया है एक तो नोर्मल 11i है और एक यहां पर हाइपर चार्ज है तो दोनों ही डिवाइस के लिए किया गया है तो आप लोग देख पारेंगे अपटेट की साइज आपको काफी ज़्यादा मिलती है 3.7 GB की और किसी भी MIUI डिवाइस के अंदर अपटेट आएगा MIUI 14 का तो साइज है वो आप लोगों आपर सेम ही देखने को मिलेगी तो यह है हमारा 3 डिवाइस बाकी मैं आप लोगों से बात करूँ एक और डिवाइस के बारे में तो वो है Xiaomi 11 Lite NE 5G तो इसके लिए भी फाइनली इंडिया में जो अपटेट आना वो आ चुका है और यह काफी अच्छा अपटेट है इसके अंदर आपको फीचर भी काफी अच्छे मिलते हैं वित Android 13 अपटेट के साथ म और आप लोग देख पारेंगे बहुत सारे नए फीचर है वो यहाँ पर एड किये गए है तो यह अपटेट आपको मिलता है Xiaomi 11 Lite NE 5G डिवाइस के लिए बाकी मैं आप लोगों से बात करूँ और कुछ अपटेट के बारे में तो MIUI 13 का भी जो अपटेट है वो रिलीस किया गया है MI 11 X डिवाइस के लिए जो की 13.0.10.0 का अपटेट है और 78 MB आप लोगों को अपटेट की टोटल साइज मिलती है Poco X3 GT अब इसके लिए भी फाइनली गलोबल में जो अपटेट ना वो आ चुका है और यह जो अपटेट है वो आप लोगों को यहाँ पर जल्दी ही म मिलेगा 20 मार्च से पहले पहले यह जो अपटेट है वो इंडिया में आप लोगों को 110 परसेंट रेखने को मिल जाएगा फोर Poco X3 GT अब भी बात करते हैं एक ओर डिवाइस के बारे में तो यह इंडियान वेरियंट है Poco X3 Pro इसके लिए 13.0.5.0 का अपटेट है वो आ चु मार्च से पहले पहले इंडिया के अंदर कभी भी देखने को मिल सकता है एक ओर डिवाइस है तो 11.0.5 इसके लिए पहले पाइले टेस्टर के लिए अपटेट है था उसके बाद में जो नॉर्मल यूजर है उनके लिए अपटेट आ गया था तो यह काफी अच्छी बात है बाकि इससे पहले आप लोगों को एक नॉर्मल सेक्रोटी पेसलो का अपटेट में मिला था जो की 13.0.10.0 का अपटेट था और ये भी सेम डिवाइस के लिए था और इसके थोड़ी दिन के बाद में एक दिन के अंदर अंदर जो अपटेट है वो MIUI 14 का आ गया था तो इस पहले आप लोगों को इंडिया में बहुत जल्दी देखने को मिल सकता हैं मेब भी ये जो अपटेट है वो फेबरेरी के एंडिंग से पहले पहले कभी भी आना वो यहाँ पर रिलिस किया जा सकता है और यहाँ पर आप लोग देख पार होंगे मैंने वीडियो भी मना दिय कि कब तक अपटेट देना वो यहाँ पर आने वाला है तो यह हमारे कुछ डिवाइज जिनके लिए जो अपटेट देना वो इंडिया गलोबल और यूरोप के अंदर रिलिस किये गए हैं और यहाँ पर जो MI 11X 5G जो डिवाइज है उसके लिए भी आप लोगों को अपटे